Postfix to infix. तो इसमें रूल क्या है? इसमें रूल ये है कि पहला रूल ये है कि लेफ़्ट to राइट चलना है, लेफ़्ट to राइट चलेंगे हम, ठीक है। फिर दूसरा रूल ये है कि both operators and operands are pushed on to stack, ठीक है। और तीसरा रूल ये है कि stack pop is different, stack pop different करेंगे, ठीक है। तो अब हम एक stack बनाते हैं। अब हम ए फिर बी, ठीक है, कोई शोर कर रहा है, तो हम क्या कर रहे थे, postfix to infix कर रहे थे, तो इसके दोबारा से करते हैं। तो रूल क्या है, left to right, left to right, ठीक है, और both operators and operand push ठीक है, और stack पॉप डिफरेंट होगा, ठीक है जी। तो मैंने ये stack बना दिया। अब पहली चीज़ है ए, ये डाल दिया, दूसरी चीज़ है बी, इसको भी डाल दिया, और तीसरी चीज़ है प्लस। तो प्लस कहेगा कि मुझे दो ऑपरेंट चाहिए, इसको दे दिए। अब जो पॉप होगा ना stack का वो डिफरेंट होगा, यानी कि नॉर्मली जो इसका पॉप होता है वो क्या होता है, बी ए होता है, लेकिन पॉप क्योंकि डिफरेंट है तो इस वजह से ए और बी आएगा। और ये infix है, infix, देखिए हम infix का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं ना, तो इसको हमें infix बना करके आउटपुट करना पड़ेगा, ठीक है जी। अभी ए प्लस बी आ गया, तो अब ये जो ए प्लस बी है इसको मैं वापस से stack में डालूंगा, ए प्लस बी, ठीक है। अब देखिए अब हम आ गए सी पे, अब डी पे, ठीक है। अब मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन कहता है कि पहले मुझे दो ऑपरेंड दो जिनका पॉप डिफरेंट होना चाहिए और infix के फॉर्म में होना चाहिए, ठीक। तो अब मैंने इसको वापस stack में डाल दिया, A plus B C multiply D, ठीक है। तो अब माइनस का साइन, तो माइनस का जो साइन है वो कहता है कि मुझे दो ऑपरेंड चाहिए और इनका पॉप डिफरेंट होना चाहिए, और ये infix की फॉर्म में होने चाहिए, ठीक है जी। तो अब इसको मैंने stack में वापस डाल दिया, A plus B minus C into D, ठीक है। तो नेक्स्ट चीज़ क्या थी, ई, तो ई को मैंने यहाँ डाल दिया। नेक्स्ट है एफ, ठीक है। अब फिर डिवीज़न का साइन, तो डिवीज़न का साइन कहता है कि मुझे दो ऑपरेंड चाहिए और इनका पॉप डिफरेंट होना चाहिए, यानी कि ई एफ की फॉर्म में, लेकिन infix की फॉर्म में होना चाहिए, यानी कि डिवाइड। तो इसको वापस से stack में डालिए, A plus B minus C into D E divide by F. अब माइनस की बारी, माइनस कहता है कि मुझे दो ऑपरेंड चाहिए जिनका पॉप डिफरेंट होना चाहिए, A plus B minus C into D E divide by F, और ये infix की फॉर्म में होना चाहिए। तो लीजिए infix की फॉर्म में कर दिया। अब इस चीज़ को वापस stack में डालेंगे, stack की A plus B minus C into D minus E by F, तो ये stack कुछ, ठीक है। तो अब जी, अब जी आ गया, तो जी को हमने यहाँ लिख दिया। अब माइनस साइन, तो माइनस साइन कहता है कि मुझे दो ऑपरेंड चाहिए जिनका पॉप डिफरेंट होना चाहिए, A plus B minus C into D minus E by F और जी, और ये दोनों ऑपरेंड infix की फॉर्म में होने चाहिए। तो लीजिए infix की फॉर्म में हो गए। अब इस चीज़ को मुझे वापस से stack में डालना है, A plus B minus C into D minus E by F minus G, तो इसको मैंने stack में डाल दिया। अब क्या है, एच, एच, अब क्या है, प्लस, प्लस कहता है कि मुझे दो ऑपरेंड चाहिए और दोनों का पॉप डिफरेंट होना चाहिए, यानी A plus B minus C into D minus E divide by F minus G और एच, और इनको infix की फॉर्म में लिखना है। लास्ट ऑपरेशन प्लस था तो ये। अब मैं इस चीज़ को मैं दोबारा से stack में डालूँगा और expression ख़त्म हो जाएगा और फिर मुझे stack को एम्प्टी कर देना है। तो आंसर क्या होगा ये, which is the required postfix to infix expression.